Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is dewashishawasthi. Uh, जैसे आपको पता होगा टेन ए एम पे हम एक बहुत important सीरीज लेके आते हैं। तो good morning to everyone first of all. Okay, तो आज जो हमारी सीरीज है, आज जो हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस होने वाले हैं, that is going to related to economics. Okay, so economics से क्वेश्चंस हैं, बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस होंगे और ये लेक्चर नंबर 105 है। तो आज के लेक्चर को जरूर देखिएगा एंड तक, आपको समझ में आएगा किस तरह क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। और एक बात और मैं आपको बता दूं, अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं लेक्चर्स की तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी है। ओके, तो चलिए देखते हैं ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके कमिंग एग्जाम्स में UPSC या अदर आप एग्जाम्स दे रहे होंगे state सर्विसेज, उसमें हेल्प करेगी। Okay, let's start with the first question. Okay, पहला क्वेश्चन जो है that is regarding, मैंने बार बार आपको बोला है बैलेंस ऑफ पेमेंट एक बार जरूर पढ़ लो। ओके, तो आज जो मैंने क्वेश्चन पूछा अगेन बैलेंस ऑफ पेमेंट से, capital account consist of, capital account के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं। ओके, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट जब आप पढ़ोगे तो CRENT अकाउंट कैपिटल अकाउंट दोनों आपको मिलेगा। तो आप कह रहे हैं सर economics कहाँ से पढ़े, हमें ये भी दिक्कत है, तो एक बार मेरा ऐप डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप ऐप डाउनलोड कर लोगे तो आपको हमारे कोर्सेज के बारे में, जिसमें economics का कोर्स भी आपको मिल जाएगा, तो ईजिली आप पढ़ सकते हो। ओके, तो बताइए कैपिटल अकाउंट में क्या-क्या है? Portfolio investment, remittances, external commercial borrowing, multilateral bilateral loans. Okay, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए CRENT अकाउंट में क्या है, कैपिटल अकाउंट में क्या है। जैसे रेमिटेंसेस की बात करें तो remittances is in CRENT account, ये आपको पता होना चाहिए। तो मतलब 2 नहीं हो सकता, याद रखिएगा 2 नहीं हो सकता, इसका मतलब बी और सी में से आंसर है, 3 4 सही है। अब 1 बताना है, पोर्टफोलियो, ठीक है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जिसको एफपीआई भी कहते हैं, क्या ये आता है? बिल्कुल आता है, that comes under capital account. तो correct answer that is option number B, 1 3 and 4। क्या क्या चीज कैपिटल अकाउंट के अंदर आती है, CRENT अकाउंट के अंदर आती है, ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएगा। देखिए यहाँ मैंने एक्सप्लेनेशन दे दिया है कि कैपिटल अकाउंट के अंदर क्या क्या चीजें आती हैं, इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, तो इजिली आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, that is again a interesting question. एक बड़ा important टर्म दिया है मैंने, fiscal prudence. Remember fiscal prudence क्या होता है, अगर आपको ये नहीं पता है तो शायद क्वेश्चन में आपको डिफिकल्टी आएगी, बट इस क्वेश्चन के बाद आपको फिस्कल प्रूडेंस समझ में आ जाएगा। चलिए स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Fiscal prudence implies spending excess to create demands in the economy. ठीक है, आप जब ज्यादा स्पेंड करते हैं इकोनॉमी में जिससे डिमांड बढ़े, उसको कहते हैं फिस्कल प्रूडेंस। ओके, और लिखा है FRBM Act, that is Fiscal Responsibility Budget Management Act 2003, अ, ये बनाया गया था, अ, for, for, for institutionalize the concept of fiscal prudence. Okay, तो उसी कॉन्सेप्ट को देखते हुए फिस्कल प्रूडेंस के कॉन्सेप्ट को, अ, एक्टिव करने के लिए आप कह सकते हो या इंस्टीट्यूशनलाइज करने के लिए FRBM Act 2003 में स्टैब्लिश किया गया था। आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। ओके, तो देखिए मैं फिस्कल प्रूडेंस का मतलब बताऊं। देखिए फिस्कल प्रूडेंस का मतलब होता है कि गवर्नमेंट जो है, याद रखिएगा, जो बजट में जितना एलोकेट किया गया है उतना ही स्पेंडिंग करें, ओवर स्पेंडिंग ना करें, विद इन द बजट जो लिमिट है आपकी वही आप स्पेंड करें। अगर ऐसा कर रही है सरकार तो बहुत अच्छी बात है, अगर ऐसा नहीं करेगी, ज्यादा एक्सपेंड, एक्सपेंडिचर कर देगी compare to revenue earning, remember earning से ज्यादा एक्सपेंडिचर हो जाएगा, तो लॉजिकल है सरकार को या तो लोन लेने पड़ेंगे या तो एक्स्ट्रा करेंसी प्रिंट आउट करनी पड़ेगी, रिमेंबर। तो फिस्कल प्रूडेंस का मतलब होता है कि आप विद इन द बजट खर्च करिए। तो इसमें तो लिखा है एक्सेस खर्च करिए, नहीं, विद इन द बजट। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। और याद रखिए एफआरबीएम एक्ट बिल्कुल कंट्रोल करता है, हमें अपने डेफिसिट्स को कंट्रोल करना है, एफआरबीएम फिस्कल प्रूडेंस को प्रमोट करता है, रिमेंबर। तो ये भी बात करता है क्योंकि हमें डेफिसिट्स जो है अपने फिस्कल डेफिसिट हो, रेवेन्यू डेफिसिट हो, इन सबको रिड्यूस करना है। ओके, तो सेकंड स्टेटमेंट सही है but first is wrong, that is correct answer option number B, that is two only. Fiscal prudence का मतलब देख लीजिए, fiscal prudence is spending within the budget. तो ये लाइन आपको याद रखना है, ये टर्म भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम्स में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number third, again interesting question, NPCI. I think NPCI का नाम आप सबने सुना होगा, that is National Payment Corporation of India, याद रखिएगा। इसके बारे में 30 वर्ड्स याद रखिएगा, 30 वर्ड्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए अबाउट एनपीसीआई, बहुत ही important है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। अब देखिए मैंने कुछ आपको कंसीडर करने को बोला है और पूछा इनमें से किस किस चीज़ों के प्रोडक्ट जो है वो एनपीसीआई ने बनाए हैं। ओके, तो याद रखिए which of the following above are the products of NPCI, जैसे लिखा है UPI unified payment interface, Bharat bill pay, okay, central identities data repository, in immediate payment service, Bhim app, Aadhaar enabled payment system, RuPay card. Okay, so these are the options. आपको बताना है कि एनपीसीआई ने क्या बनाया। जब आपने प्रधानमंत्री जनधन योजना पढ़ी होगी तो रुपए कार्ड के बारे में आपने सुना होगा, yes it is created by NPCI. तो रुपए कार्ड अगर क्रिएट किया है इसका मतलब ये हो गया ए सी डी में से कोई आंसर है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीआई, बिल्कुल यूपीआई तो है ही, तो वन तो सब में ही है, कोई हेल्प नहीं। Bharat bill pay again that is created by NPCI, तो टू भी सही है, मतलब ये गलत हो गया, ठीक है। अब इसमें स्टेटमेंट जो है कि थ्री स्टेटमेंट सही है कि नहीं। ओके, तो सेंट्रल आइडेंटिटी डाटा रिपोजिटरी याद रखिए that is not under NPCI, third is wrong remember. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, that is one two four five six seven. Okay, बाकी सब कुछ क्रिएटेड बाय एनपीसीआई, उसी के प्रोडक्ट है। तो मैं आपको बता दूं सेंट्रल आइडेंटिटी डाटा रिपोजिटरी याद रखिएगा, इसको कंट्रोल करता है, इसको रेगुलेट करता है यू आई ए, यार UIDAI, remember that is unique identification authority of India जो है वो इसे कंट्रोल करती है, remember and that is not a product of NPCI. तो स्टेटमेंट थ्री जो था वो रॉन्ग था, बाकी अदर जो स्टेटमेंट थे वो पेमेंट एनपीसीआई के ही है, रिमेंबर। तो correct answer that is option number C. Okay, ऐसे क्वेश्चन फ्रेम होते हैं, शायद कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए आपको मैंने बता दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आते हैं। आपने बहुत बार टर्म सुना होगा ऑर्गेनाइज सेक्टर, और कहीं आपने सुना होगा अनऑर्गेनाइज सेक्टर। ये ऑर्गेनाइज सेक्टर, अनऑर्गेनाइज सेक्टर जो आप सुनते हैं रिमेंबर, ये मेनली किस पर बेस्ड होता है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर है या अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। पहला स्टेटमेंट है एश्योरेंस ऑफ वर्किंग कंडीशंस के अकॉर्डिंग कि कौन सा ऑर्गेनाइज है कौन सा अनऑर्गेनाइज है। Second, working duration of the firm के according, okay, gross output of the firm या तो net profit of the firm after paying taxes. तो बहुत कॉमन वर्ड है, जैसे बोलते हैं ना ये ऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्क कर रहा है। ऑर्गेनाइज सेक्टर कहने का मतलब रिमेंबर जहां पर आपको एक प्रॉपर सैलरी मिलती है, रिमेंबर, ठीक है, आपकी मेडिकल फैसिलिटीज, इंश्योरेंस, ये सब चीजें जो हैं रिमेंबर, ये सब प्रॉपरली रहती है, इसे कहते हैं ऑर्गेनाइज सेक्टर, रिमेंबर। जैसे गवर्नमेंट सेक्टर एक ऑर्गेनाइज सेक्टर है और बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर भी ऑर्गेनाइज है, रिमेंबर। तो यहाँ पर देखा जाता है मतलब किसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर रहे हैं ऑर्गेनाइज है या अनऑर्गेनाइज है, according to the working condition. याद रखिए this is the keyword, लोग भूल जाते हैं। तो याद रखिए according to working condition, condition आप डिसाइड करते हैं ये ऑर्गेनाइज है कि अनऑर्गेनाइज है।
जो ऑर्गेनाइज सेक्टर्स होते हैं याद रखिएगा वहाँ पर रेगुलर मंथली सैलरी मिलती है, मेडिकल बेनिफिट्स होते हैं, फिक्स्ड वर्किंग आवर्स होते हैं, रिमेंबर जॉब सिक्योरिटी होती है, ऐसा नहीं आपको कभी भी निकाल दिया जाएगा, फिक्स्ड वर्किंग आवर्स होंगे आपके, मेडिकल बेनिफिट्स मिलेंगे आपको, एक सैलरी मिलेगी। तो अगर ऐसी आप जॉब कर रहे हैं तो इसको हम कहते हैं दैट इज ऑर्गेनाइज सेक्टर में आप वर्क कर रहे हैं, रिमेंबर। तो सबसे अच्छा एग्जाम्पल गवर्नमेंट सेक्टर में वर्क करें तो एक ऑर्गेनाइज सेक्टर का बेस्ट एग्जाम्पल है। ओके, तो correct answer that is option number A. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ में आते हैं। ये बहुत कॉमन टर्म है, आपने सुना भी होगा, बहुत बार हिंदू में ये टर्म कवर किया जाता है, that is rent seeking activities. Okay, rent seeking activities मैंने सिंपल से पूछ लिया, रेंट सीकिंग एक्टिविटीज आप economics वगैरह देखेंगे कभी भी, एंटरप्रेन्योर्स की बात होगी या बड़े-बड़े बिजनेसमैन की बात होगी तो ये टर्म बार बार यूज किया जाता है, रेंट सीकिंग एक्टिविटीज। तो क्वेश्चन मेरा है कि ये जो बिजनेस फर्म्स यूज करती हैं बहुत ज्यादा रेंट सीकिंग एक्टिविटीज या न्यूज़पेपर में आता है, इसका मतलब क्या है? रिमेंबर ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं, आप इन ऑप्शंस को रीड आउट कर सकते हैं। आ, ये मैं बता दूं, ये जो वर्ड है rent seeking activities, it is a negative word, याद रखिए पॉजिटिव वर्ड नहीं है, एक नेगेटिव वर्ड है। अब आपको बताना होगा कि इसका मतलब क्या होता है। एक्चुअली मैं बताऊं, जो, अ, जो प्राइवेट कंपनीज है, बड़े-बड़े बिजनेसमैन है, रिमेंबर, वो सब लॉबी कर लेते हैं और गवर्नमेंट को फोर्स करते हैं, रिमेंबर, कि गवर्नमेंट उनके बेनिफिट रिलेटेड लॉस बनाए, उनको सब्सिडी दे, ग्रांट्स प्रोवाइड करे, चाहे वो अपनी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करे या ना करे, बट उनको बेनिफिट होना चाहिए। किनको? ल-, जो बड़े-बड़े बिजनेस लॉबीज हैं, बदले में वो उनको क्या देते हैं? ऑफकोर्स फंडिंग वगैरह इलेक्शन के टाइम पे प्रोवाइड कर देते हैं। Remember that is a wrong concept. तो रेंट सीकिंग एक्टिविटीज याद रखिएगा, जब government lobbying the government, government के अगेंस्ट लॉबी कर लेते हैं कौन? To change the rules for making business profitable. जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं रिमेंबर, वो अपने प्रॉफिटेबल के लिए, चाहे हो सकता है उनके, उनका बस प्रॉफिट हो, रिमेंबर, ठीक है, बट हो सकता है प्रोडक्शन इंक्रीज ना हो, पब्लिक का बेनिफिट ना हो, बट वो अपना बेनिफिट देखते हैं और गवर्नमेंट पर फोर्स करते हैं, प्रेशराइज करते हैं, लॉबी बनाते हैं और गवर्नमेंट को फंड्स वगैरह भी प्रोवाइड कर देते हैं। तो गवर्नमेंट उनके benefit related laws, funds, grant, subsidies provide करे, तो that means rent seeking activity, जो कि गलत है, रिमेंबर। तो ये आप, अ, क्रोनी कैपिटलिज्म में देखेंगे जहां प्राइवेट सेक्टर बहुत ज्यादा कंट्रोल करता है गवर्नमेंट को। तो correct answer option number B है। ये टर्म बहुत कॉमन था इसलिए मैंने लिख लिया है, economics में बहुत बार यूज किया जाता है। डिस्क्रिप्शन आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। इकोनॉमिक सर्वे और बजट जब भी आता है ये टर्म बार बार देखने को मिलता है, gross domestic capital formation, that is GDCF. Okay, चाहे बजट पढ़िए, इकोनॉमिक सर्वे पढ़िए, ये टर्म बार बार आता है। इसका मतलब क्या है? Gross domestic capital formation. Okay, नाम से आप शायद गेस कर सकते हैं, कैपिटल फॉर्मेशन जैसा वर्ड लिखा हुआ है। चलिए पढ़ते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, रिमेंबर, है ना, और ड्यूरेबल इकोनॉमिक एसेट्स क्रिएट करना। ओके, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा, money circulation in public hand, लोगों के हाथ में मनी सर्कुलेशन होना चाहिए। Capitalisation of banking sector, banking sector को मनी प्रोवाइड करना चाहिए, कैपिटलाइज करना चाहिए। Retail, direct retail investment in customer good sector, remember, तो ये लिखा हुआ direct retail investment in consumer good sector, remember.
तो ये पॉइंट लिखा हुआ है, अब आपको बताना है, आई थिंक नाम से ही पता चला कैपिटल फॉर्मेशन मतलब सर एसेट्स क्रिएट करने की बात होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की बात होगी। जैसे आज आप देख रहे हैं buildings, road, highways, infrastructure, ports, ये सब गवर्नमेंट बना रही है। पीएम गति शक्ति, अ, प्रोग्राम भी आपने सुना होगा। तो these are all related to infrastructure creation. तो याद रखिएगा correct answer option number A है, that is creation of infrastructure और ड्यूरेबल इकोनॉमिक एसेट्स, रिमेंबर। तो correct answer that is option number A. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये भी एक, अ, टर्म है जीडीपी और NDP, that is gross domestic product and net domestic product. मैंने economics में पढ़ाया हुआ है जीडीपी और एनडीपी में डिफरेंस क्या है। पहले तो आपको पता होना चाहिए जीडीपी और एनडीपी में डिफरेंस क्या है। याद रखिएगा जो एनडीपी होता है वो जीडीपी में डेप्रीसिएशन माइनस करना पड़ता है। क्या माइनस करना पड़ता है? जीडीपी में डेप्रीसिएशन माइनस करना पड़ता है, तो आपका एनडीपी आ जाता है, that is net domestic product. मैंने पूछा है जीडीपी और जो एनडीपी है, याद रखिएगा इनके बीच में डिफरेंस होता है वो कैसे कम हो सकता है, मतलब the difference between GDP and NDP will reduce, कैसे रिड्यूस हो सकता है, याद रखिएगा। तो जीडीपी और एनडीपी के बीच में डिफरेंस कैसे रिड्यूस होगा, लॉजिकल है, अगर ये डेप्रिसिएशन हम कम कर दें, ये पॉइंट यहाँ समझ में आ रहा है, तो लॉजिकल एनडीपी और जीडीपी बराबर ही हो जाएँगे। डेप्रिसिएशन लेटर सपोज जीरो कर देता हूं मैं, तो क्या होगा, NDP equals to GDP, difference तो जीरो हो गया। मतलब डेप्रिसिएशन अगर आप रिड्यूस जीरो कर देते हैं तो जीडीपी एनडीपी के बराबर हो जाता है, रिमेंबर। तो यही पूछा गया कि डिफरेंस कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। अब ये डेप्रिसिएशन जीरो कैसे कर सकते हैं या मिनिमम कैसे कर सकते हैं। पहला स्टेटमेंट है कि export grows faster than imports करें तो ओके। दूसरा है economy becomes more technological advance, technology आपकी ज्यादा बेटर हो जाए। Natural resources get depleted, okay, bank loans become more expensive. तो I think जो टर्म्स देख रहे होंगे आप, पहली बात तो फोर्थ टर्म तो बिल्कुल नेगेटिव है कि बैंक लोन, अ, ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाए, इससे थोड़ी ना होगा कि, अ, डेप्रिसिएशन हो जाएगा, इसका कोई लेन देन नहीं है। नेचुरल रिसोर्स गेट डिप्लीटेड नहीं, ये सब नेगेटिव वर्ड है, remember. Export grows faster than import, ठीक है, ये तो चलो एक पॉजिटिव वर्ड आपको दिख रहा है, बट करेक्ट आंसर जो होगा that is option number B. याद रखिएगा जब आप रिसर्च में, टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करते हैं, याद रखिएगा, तो बेटर क्या होता है, आपके प्रोडक्ट इतने अच्छे बनते हैं कि वो जल्दी डेप्रिशिएट नहीं करते, रिमेंबर। वरना वैल्यू आपकी कोई भी प्रोडक्ट की डेप्रिशिएट करने लगती है, जब आप परचेस कर लेते हैं उसकी क्वालिटी, उसका अमाउंट जो है वो रिड्यूस हो जाता है। लॉजिकल है, अगर ये पेन मैंने खरीदा सौ रुपये का, खरीदने के बाद अगले दस दिनों बाद हो सकता है ये पेन अगर मैं किसी को बेचूं तो फिफ्टी रुपीज़ का बिके, मतलब पचास रुपये इसमें डिप्रिशिएट कर गया, रिमेंबर। सो अगर आपकी टेक्नोलॉजी अच्छी होगी, आपके रिसर्च वगैरह अच्छी होगी, तो डेप्रिसिएशन कम अमाउंट होगा, रिमेंबर। तो correct answer is option number B. GDP और एनडीपी को अगर आपको डिफरेंस उनके बीच में कम करना हो तो correct answer that is option number B. Okay, चलिए अब हम कुछ Current Affairs के क्वेश्चन देख लेते हैं जो अभी न्यूज़ में चल रहे हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन जो न्यूज़ में है, ये अभी रिसेंटली ये जो, अ, स्टेटमेंट आया है ये बिहार से आया है, याद रखिएगा। अ, पढ़ लेते हैं option. The incident occurred post the collapse of Gandhi Irwin pact. Gandhi Irwin pact जो नाइनटीन थर्टी वन में साइन हुआ था, जिस पैक्ट के according Gandhi ji second round table conference attend करने जाते हैं ब्रिटेन, रिमेंबर। तो ये जो पैक्ट था इसमें ऑफकोर्स, अ, पैक्ट तो साइन कर लेती है गवर्नमेंट, अ, महात्मा गांधी जब वो पहुंचते हैं तो वहाँ पर उनको वो चीज़ नहीं मिलती जो वो चाहते थे, रिमेंबर ब्रिटेन में। तो लिखा हुआ incident occurred post the collapse of Gandhi Irwin pact, Gandhi Irwin pact के बाद का ये इंसिडेंट है। Okay, a movement मूवमेंट क्या थी कि ट्राई कलर को होस्ट करना था गवर्नमेंट बिल्डिंग के ऊपर, ओके, और यहाँ पर जो ब्रिटिश पुलिस है वो फायर कर देती है, इसमें 34 फ्रीडम फाइटर्स की डेथ हो जाती है। तो अभी रिसेंटली इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है शहीद दिवस के नाम से बिहार में, रिमेंबर। तो ये आ, कौन सा इवेंट है, ये इंसिडेंट का नाम क्या है, आपके सामने चार मैस्कर इवेंट्स लिखे हुए हैं, जिसमें 34 फ्रीडम फाइटर्स जो फ्लैग होस्ट करने जाते हैं। ये इवेंट मैं बता दूं 15 फेब 1932 में हुआ था, रिमेंबर, ठीक है। आपको पता है 1931 में बहुत फेमस पर्सनालिटी राजदेव राज भगत सिंह, राजदेव राजगुरु और सुखदेव को डेथ पेनल्टी मिल चुकी थी, ओके। तो वो उस टाइम पर भी इंडिया का माहौल अच्छा नहीं था, ओके। तो ये कौन सा इवेंट है, ये अभी रिसेंटली हमारे जो सीएम है वहाँ पर शहीद दिवस इसको घोषित किया गया बिहार में। Correct answer option number C है, that is Tarapur massacre, remember. और ये तारापुर जो प्लेस है याद रखिएगा, अगर आप बिहार से हैं, मुंगेर डिस्ट्रिक्ट को आप जानते होंगे, वहीं पर तारापुर में है जगह जहाँ पर ये फायरिंग हुई थी, जिसमें बोलते हैं 34 लोगों की डेथ हो गई थी, बट मेरा मानना और भी लोगों की डेथ हुई होगी, remember. Correct answer that is option number C. मैंने बता दिया 15 फेब 1932 में ये इवेंट हुआ था, ओके। चलिए नेक्स्ट, अभी ट्राइब्यूनल्स बड़ा न्यूज में है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला ट्राइब्यूनल्स में जो अपॉइंटमेंट है उसमें इसे प्रॉपरली ध्यान नहीं दिया जा रहा है, तो उसके रिगार्डिंग मैंने स्टेटमेंट बनाया है। जो ट्राइब्यूनल्स है वो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया गया था, ओके। सेकंड है tribunal under article 323 A can be establish by parliament only, मतलब पार्लियामेंट ही स्टैब्लिश कर सकती है। तो आपको अगर ट्राइब्यूनल्स पता है, सबसे पहले आप मुझे बताइए ट्राइब्यूनल्स जो है उसमें किस पार्ट के अंदर आते हैं, रिमेंबर किस पार्ट के अंदर ट्राइब्यूनल्स है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, tribunals comes under which part, है ना। दो आर्टिकल है उसके अंदर 323 ए और 323 बी, ये बात तो सही है, बट आपको मुझे पार्ट नंबर बताना है, ओके। और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू नहीं, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू ट्राइब्यूनल्स ऐड किए गए थे, तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो हो जाता है रॉन्ग। सेकंड स्टेटमेंट यस, सिर्फ पार्लियामेंट ही अंडर आर्टिकल 323 ए याद रखिएगा ट्राइब्यूनल्स को स्टैब्लिश कर सकती है, रिमेंबर। अब 323 के अंदर कौन से ट्राइब्यूनल स्टैब्लिश होते हैं, ये तो मैंने ट्राइब्यूनल्स में पढ़ाया हुआ है, आप वहां से पढ़ सकते हैं। तो correct answer that is option number B two only, क्योंकि अमेंडमेंट नंबर 44 लिखा हुआ है, जबकि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू याद रखिएगा ट्राइब्यूनल्स ऐड किए गए थे, ओके। पार्ट नंबर आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे, ट्राइब्यूनल्स क्या होता है, क्या ऐड किया था, वो सब मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, okay. Last question that is again that is Indian based neutrino observatory, remember INO के रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट है। देखिए स्टेटमेंट नहीं भी पता हो स्टिल ऑप्शंस देखिए आप आंसर कर सकते हैं। जैसे कि पहला स्टेटमेंट है कि जो इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और department of science and technology का इनिशिएटिव है, ठीक है। चलिए नाम से तो पता चला इंडियन बेस्ड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी, तो क्या लगता है आपको मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स का ये इनिशिएटिव होगा? मुझे तो नहीं लगता है, क्योंकि ये आप देखिए न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी लिखा हुआ है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स का नहीं होगा, बिल्कुल नहीं है। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी इसका पार्टनर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ, not ministry of electronics. First statement wrong है। सेकंड स्टेटमेंट है ये जो प्रोजेक्ट बन रहा है ये अंडरग्राउंड लेबोरेटरी बन रही है, रिमेंबर कहां पे? Bodi West Hill of Tamil Nadu में, तमिलनाडु में बोदी वेस्ट हिल है, वहां पर ये प्रोजेक्ट चल रहा है, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, बोदी वेस्ट हिल अगर आप तमिलनाडु में जाएंगे रिमेंबर जहां पर ये प्रोजेक्ट चल रहा है। सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो correct answer that is two only, remember. मैंने जिस तरह आपको बताया कि ये जो प्रोजेक्ट है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी और department of science and technology के अंदर है, रिमेंबर, ठीक है।
और बड़ा important है, इसमें अपन अंडरग्राउंड लेबोरेटरी बना रहे हैं, याद रखिएगा, that is also very important. Bodhi west hills of, uh, Theni district of Tamil Nadu में क्रिएट हो रहा है। ओके, तो यहाँ पर हमारे जो 10 क्वेश्चंस थे वो कंप्लीट हो जाते हैं। अगर आपने एंड तक वीडियो को देखा, economics से क्वेश्चन है थोड़े मेरे ख्याल से डिफिकल्ट होते हैं लोगों के लिए, इतना ईजी अंडरस्टैंड नहीं होता है। तो अब आपके दिमाग में होगा सर economics का वेटेज क्या रहेगा एग्जाम में, वेटेज अराउंड रहता है 15 टू 20%। अगर आपने ये पढ़ लिया economics तो आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगी आपके कमिंग एग्जाम्स में। ओके, अगर आपने अभी तक UPSC Prelims का अभी भी आपको पता है ट्वेंटी सेकेंड फेब, जिसने फॉर्म नहीं भरा है फॉर्म फिलअप कर दो, ट्वेंटी सेकेंड फेब लास्ट डेट है UPSC का फॉर्म भरने का, अभी भी डेट नहीं निकली है, जाकर आप तुरंत फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं रिमेंबर। और फिलअप करने के बाद अगर आप 3 महीने में प्रिपरेशन करके एग्जाम देना चाहते हैं और Prelims क्वालिफाई एटलीस्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे Course को ज्वाइन करिए, मेरी गारंटी है कैसे पढ़ना है मैं आपको गाइड करूंगा और आप UPSC का Prelims फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक कर लेंगे, of course with the help of guidance. Okay, तो आप इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर भी मेरा मेंशन है, आप कॉल कर सकते हैं। ओके, दूसरा हमारा Complete Course जो लोगों ने ले रखा है उनके लिए बहुत एडवांटेज है, वहाँ हम एनसीईआरटी बेसिक्स भी कवर, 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 कवर करवा रहे हैं, तो आपने वहाँ देखा होगा बहुत से एनसीईआरटी की क्लासेस भी चल रही हैं, तो आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। ओके, और जो लोग MPPSC का भी आपको पता होगा, अ, कल ही मेंस का जो मध्य प्रदेश पीएससी का एग्जाम दे रहे हैं उसका मेंस का नोटिफिकेशन आ गया है रिमेंबर। और जो लोग अगले साल भी देने वाले हैं, आपके एक, अ, पेपर जीएस मेंस में एक टॉपिक है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि बहुत डिफिकल्ट है, लोग इसको समझ नहीं पा रहे हैं कहाँ से पढ़ना है। तो मैं बता दूं मैंने पूरा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन MPPSC का कंप्लीट कर दिया रिमेंबर। आप मेरे ऐप पे चले जाइए, वहाँ पर अभी मैंने Course लॉन्च कर दिया है, सारे आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे। MPPSC का आपको अगर पबैट का Course चाहिए तो कंप्लीट ऑप्शनल का चाहिए अगर पबैट का, वो भी अवेलेबल है, बट अगर इंडिविजुअल चाहिए है तो इसके लिए मैं बता रहा हूँ आपके लिए हमने Course लॉन्च कर दिया, एक बार ऐप को जरूर विजिट करें। ओके, और ऐप का नाम क्या है, that is dewashish classes, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। एक बार ऐप को जरूर विजिट करें, आपको बहुत ज़्यादा अदर कोर्सेज के लिए इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और अगर आपको लेक्चर एंड तक आपने देखा, ओके, आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, नए नए टर्म सीखे होंगे आपने, आपको ज़रूर हेल्प करेंगे आपके कमिंग एग्जाम्स में। रिवीजन करते रहिए, पुराने लेक्चर्स भी देखिए, मैं आपको फिर से गाइड कर रहा हूँ, पुराने लेक्चर्स देखोगे तो आपको एडवांटेज मिलेगा रिमेंबर। कोई डाउट क्वेरी आप ज़रूर पूछ सकते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो यार, एटलीस्ट वीडियो को लाइक करते रहा करो आप। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ, इसमें आपको फर्दर हमारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.